Hello friends, welcome to Jiya's Rasoi at Jiya's Artistry. Friends, आज मैं बनाने वाली हूँ कार्डिगन के लिए एक बहुत ही अच्छा और सिंपल डिज़ाइन। तो ये जो डिज़ाइन है आप इसको जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ स्वेटर में या बच्चों के स्वेटर में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने एक छोटा सा ऊन का गोला लिया है। तो हम सैंपल बना रहे हैं तो आप कोई भी ऊन ले सकते हैं जो आपके पास हो। और इसको मैं जो हूँ नौ नंबर की सिलाई में बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने जो है तीस फंदे डाले हैं, क्योंकि जो पैटर्न मुझे बनाना है उसके लिए मुझे तीस फंदे चाहिए। तो यहाँ पर तीस फंदे डालने के बाद मैंने एक सिलाई सीधी और एक सिलाई जो है वो उल्टी बुन ली है। और फ्रेंड्स, जब भी आप कोई भी डिज़ाइन डालते हैं तो यहाँ पर जो है एक सिलाई सीधी और एक उल्टी शुरू में डाल लेनी चाहिए। तो उससे क्या होता है कि जो डिज़ाइन हम डालते हैं बाद में उसमें बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। और अगर हम शुरू से ही डिज़ाइन डाल देते हैं तो जो है हल्का सा जो ये आपको अभी सीधी लाइन दिख रही है वो एकदम से ऊंची नीची हो जाती है और फिनिशिंग नहीं आ पाती है। तो इसलिए, और फंदे जो है देखिए हल्के से लूज़ भी हो गए हैं। तो अब यहाँ पर जब हम डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले जो है हमने फ्रेंड्स धागे को जो है आगे रखना है और सिलाई भी हमारी आगे रहेगी। तो हमने दो फंदे जो हैं उल्टे बुनने हैं शुरू में, एक, दो, और यहाँ पर जो है अब हम धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा हमने बिना बुने सीधा जो है उतारना है सीधा। फिर धागा हमने आगे करना है, एक और दो, दो फंदे उल्टे। तो ये जो है टोटल पांच फंदे हैं, दो फंदे सीधे, नहीं दो फंदे उल्टे, एक फंदा उतारेंगे सीधा और दो फंदे उल्टे। उसके बाद धागे को हमने पीछे करना है और यहाँ पर हमने गिनकर जो है नौ फंदे सीधे बुनने हैं। तो पांच का जो डिज़ाइन है वो ऐसे ही चलेगा और यहाँ पर जो है डिज़ाइन जो हमारा है वो नौ फंदों में आएगा। वहाँ चेंज हम करेंगे बार बार, लेकिन जो पांच फंदे हैं वो सेम रहेंगे। तो देखिए नौ फंदे हमने बुन लिए हैं। उसके बाद फिर से हमने धागा आगे करना है और दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, और ये फंदा हमने सीधा जो है बिना बिन बुने उतारना है, इसको बुनना नहीं है, इसको हम उल्टी सिलाई में बुनेंगे। तो दो फंदे उल्टे और धागा पीछे। और यहाँ पर देखिए फिर से जो है नौ फंदे हमने गिनकर सीधे बुन लेने हैं। और उसके बाद हमारे पांच फंदे बचेंगे, दो उल्टे एक सीधा, दो उल्टे लास्ट में। और उसके बाद सिलाई को पलटेंगे और दूस, जो दूसरी सिलाई है वो हमने उल्टी बुननी है पूरी। और इस डिज़ाइन की अच्छी बात यह है फ्रेंड्स कि इसमें आ, सिर्फ फ्रंट में जो है वहाँ डिज़ाइन आएगा और जो बैक साइड है वो पूरी सिलाइयाँ जो है वो हमने उल्टी ही बुननी है, वहाँ पर डिज़ाइन नहीं डलेगा। इस तरह से बुनेंगे सारी सिलाइयाँ, उल्टी सिलाई सारी उल्टी आएगी। तो देखिए हम सीधी तरफ आ गए हैं। तो यहाँ पर फिर से हमने अभी जो पैटर्न डाला था हम फिर रिपीट करेंगे। दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करना है, एक फंदा सीधा बिना बुने उतारना है, फिर धागे को आगे करना है, दो फंदे उल्टे बुनने हैं।
फिर धागे को पीछे करना है और नौ फंदे सीधे बुनने हैं। तो लास्ट तक सेम पैटर्न जाएगा ये, जैसे हमने पहले बुना था। देखिए नौ फंदे हमारे सीधे हो गए और उसके बाद धागे को हम आगे करेंगे। तो देखिए इसके बाद आपको दिख रहा होगा कि दो फंदे उल्टे आ रहे हैं, तो वहाँ पे फिर वही पांच फंदे जो हैं टोटल, ये धागा आगे करके दो फंदे उल्टे, एक सीधा, दो उल्टे, और उल्टी सिलाई जो है फिर से पूरी उल्टी आएगी। और अब देखिए यहाँ पर जो है हम पांचवी सिलाई में आ गए हैं। तो देखिए हल्का आपको दिख रहा होगा डिज़ाइन, सीधे के ऊपर सीधा और उल्टा वाला पांच फंदे जो उल्टे हैं वो उल्टे दिख रहे हैं। तो अब जो है पांचवी सिलाई में हमने करना क्या है, यहाँ पर जो है डिज़ाइन डलेगा, ये आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पर जो पांच फंदे हैं मैंने शुरू में बताया था वो वैसे ही चलेंगे, दो उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा से उतारेंगे और दो फंदे हमारे उल्टे आ जाएंगे। और उसके बाद हमने धागे को पीछे करना है और यहाँ पर शुरू के जो चार फंदे हैं, एक दो तीन चार, इनको हम सिलाई से नीचे उतारेंगे। और जो पीछे वाले फंदे हैं, देखिए चार फंदे हो गए, पीछे वाली सिलाई से आगे के जो दो फंदे हैं उनको हमने सिलाई में उतार लेना है और जो पीछे वाले हैं उसको हम सीधी सिलाई में उतारेंगे और फिर इन सारे फंदों को हम उल्टी सिलाई में कर देंगे। तो देखिए हल्का सा ही मुड़ गया क्योंकि पीछे वाले आगे और आगे वाले मैंने पीछे कर दिए हैं। और उसके बाद इनको सीधा ही बुनेंगे। ये देखिए सीधा बुन लिया। फिर जो पांचवा फंदा है वो हमारा हम उतार लेंगे। फिर उसके बाद चार फंदे हो गए, फिर इनको एक दो तीन चार, इनको सिलाई से नीचे उतारेंगे। अब इस बार क्या करना है, हमने पहले पीछे वाले फंदों को उठाना है और उसके बाद आगे वाले फंदों को ऐसे, और उसके बाद इनको एक सिलाई में कर लेने हैं सारे फंदे उल्टे हाथ वाली सिलाई में, और उसके बाद हमने इनको सीधा बुन लेना है। बस यहाँ पर जब हम मोड़ रहे हैं आपको वहीं पर ध्यान देना है दोनों साइड में, बाकी पूरा डिज़ाइन जो है बहुत आसान है, सीधा ही सीधा बुनना है। ये देखिए बुन लिया हमने। तो देखिए हल्के हल्के छोटे छोटे मोड़ आपको दिखाई दे रहे होंगे। उसके बाद फिर धागा आगे करना है, दो फंदे उल्टे, एक फंदा उतारेंगे, फिर दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, फिर गिन के चार फंदे, एक दो तीन चार, चार फंदे लिया हमने। उसके बाद पहले वाले को, पहले वाले फंदे को उल्टी सिलाई में उतारा और उल्टे वाले फंदे को सीधी सिलाई में उतारेंगे और उसके बाद हमने एक सिलाई में करके इनको सीधा बुन लेना है। देखिए तीन और चार, और एक फंदा सीधा उतरेगा, फिर बचे चार फंदे।
तो देखिए जो पीछे वाले फंदे उनको पहले उठाएंगे हम और आगे वाले को बाद में, और उसके बाद हमने इनको एक सिलाई में कर देना है और फिर सीधे बुन लेना है। दो, तीन और चार। उसके बाद देखिए हमारे बचे हैं पांच फंदे, दो उल्टे एक सीधा, दो उल्टे, और जो उल्टी सिलाई है वो पूरी उल्टी आएगी। तो देखिए डिज़ाइन जो है ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अभी पहले ही सिलाई में जो है हमने मोड़ा है इसको, तो हल्का सा फूल आपको दिखाई दे रहा होगा। अभी थोड़ा सा हम इसको और बनाएंगे तो ये धीरे धीरे और ज़्यादा दिखाई देगा। और उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, जब आप डिज़ाइन को मोड़ रहे हैं फिर उसके बाद उल्टी सिलाई हम ले रहे हैं, उसके बाद जब दोबारा से हमने फिर से वही पैटर्न को रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे एक सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और नौ फंदे सीधे। ये हमने चार सिलाई बुननी है, दो सिलाई सीधी दो सिलाई उल्टी, जैसा हमने स्टार्टिंग में किया था। पहले दो फंदे उल्टे एक सीधा, दो उल्टे, फिर नौ फंदे, फिर दो उल्टे एक सीधा, दो उल्टे, फिर नौ फंदे, फिर लास्ट के वही पांच फंदे और उल्टी सिलाई उल्टी। तो ये जो डिज़ाइन है ये हर तीसरी सिलाई में जो है हमने इसको मोड़ना है। इसकी खासियत यही है फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा लगता है और ये बार बार नहीं मोड़ना है आपको, देखने में लगता है लेकिन हमने इसको हर तीसरी सिलाई में मोड़ना है, हर पांचवी सिलाई में। देखिए यहाँ पे जो उल्टे फंदे आ रहे हैं, अगर हम ऐसे काउंट करेंगे तो तीसरी सिलाई होगी हमारी एक दो तीसरा उल्टा, और अगर आप सिलाई से गिनेंगे कि दो सिलाई उल्टी, दो उल, दो सीधी दो उल्टी, और वैसे पांचवी सिलाई होगी। तो यहाँ पर देखिए फिर से हम डाल रहे हैं दो उल्टे, धागा पीछे एक सीधा, धागा आगे, दो उल्टे, धागा पीछे। तो देखिए फिर से मैं बताती हूँ आपको कैसे मोड़ेंगे हम इसे। चार फंदे, एक दो तीन चार, चार फंदों को हमने सिलाई से पहले नीचे गिराना है। बहुत आराम से देख कर करिएगा ताकि गिरे ना फंदे। और पहले वाले फंदे को हमने पहले उठाना है, आगे वाले फंदे को, और पीछे वाले को उसके आगे डालना है। ये देखिए, और इसको हम फिर सीधा बुन लेंगे। जैसे चेन होती है तो देखा होगा आपने मुड़ी होती है, तो वैसे ही ये डिज़ाइन आएगा दोनों तरफ से। बस हमने ध्यान देना है कि जब हम पहला मोड़ ले रहे हैं तो उसमें फंदे हमने ऐसे उठाने हैं और दूसरे वाले में पीछे से उठाएंगे। देखिए एक दो तीन चार, इनको नीचे गिराना है ऐसे। पीछे वाले हम पहले ले रहे हैं दूसरे वाले मोड़ में, और पहले वाले को बाद में उठाएंगे। अब एक ही सिलाई में डाल दिया हमने इनको, और उसके बाद हम इसको सीधा बुन लेंगे। एक दो तीन और चार, बस। और उसके फिर बचे हमारे पांच फंदे। तो पांच फंदे हमारे वैसे ही आएंगे, दो उल्टे एक सीधा और दो उल्टे, और उल्टी सिलाई जो है वो पूरी उल्टी आएगी। तो देखिए यहाँ पर हल्का सा हल्का सा एक पत्ता सा आपको दिखाई दे रहा होगा कि दोनों साइड के जो मोड़ हैं और जो बीच का फंदा हमने बिना बुने उतारा था तो उसकी वजह से जो है वो पत्ते का शेप बहुत ही अच्छा दिखाई देता है और उसको उल्टी सिलाई में जो है हमने बुनना है। तो देखिए उल्टी सिलाई जो है वो फिर से हम उल्टी बुन रहे हैं। बस जब मोड़ डालते हैं तब फंदे उठाने में थोड़ा टाइट हो जाते हैं फंदे, लेकिन एक ही सिलाई में होंगे और बाकी सिलाई में पूरे ठीक आ जाते हैं ये। तो देखिए इसी तरह से बार बार आपने करना है। चार सिलाइयाँ बुनने के बाद पांचवी सिलाई में जो है आपने इसको मोड़ना है। और अगर आपको फिर भी अंदाज़ा नहीं आ पाता, देखिए मैं तो इसको जो आ, साइड के जो हमने दो उल-, दो उल्टे रखे हैं उससे काउंट करती हूँ, तो तीसरी सिलाई में इसको मोड़ती हूँ, वैसे पांचवी और उल्टे के हिसाब से दूसरी तीसरी सिलाई। और अगर आप भूल जाते हैं कभी-कभी तो आप ये कर सकते हैं कि आप साइड में जो है सेफ्टी पिन लगा लीजिए कि उससे आपको अंदाज़ा रहेगा कि अब आपको मोड़ना है, क्योंकि इसके जो मोड़ है फ्रेंड्स वो बहुत बराबर आने चाहिए। अगर अंदाजे से अगर आप मोड़ेंगे तो कोई मोड़ छोटा कोई बड़ा आ जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि उसकी जो बराबरी है वो बिल्कुल बराबर होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर आप मोड़ देख रहे होंगे बिल्कुल बराबर आए हुए हैं, छोटे बिल्कुल एक ही साइज़ के आए हैं, कोई भी छोटा बड़ा नहीं है। तो आपने बिल्कुल ऐसे ही करना है। और इसमें जो है आ, साइड में जो मैंने पांच फंदे रखे हैं वो वैसे ही चलेंगे, पांच जो फंदे हैं उनका सेम पैटर्न रहेगा। जो नौ फंदे हैं उसमें हमने डिज़ाइन डाला है नौ फंदों में। तो आप देख सकते हैं एक बहुत ही सुंदर लग रहा है ये, इसको कार्डिगन में डालिए, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है ये और बहुत ही आसान है। पहले आप इसको रफ़ बनाइएगा, अभी ऐसे आपको देखने में लगेगा कि थोड़ा मुश्किल लग रहा है देखने में, लेकिन बहुत नहीं है, सिर्फ तीसरी सिलाई में ही हमने डिज़ाइन डालना है। तो इसको पहले रफ़ में डालिएगा, उसके बाद जब आप कार्डिगन बना रहे हैं तो नई ऊन पर सीखने के बाद डालिए, तो उससे ये रहेगा कि आपका हाथ भी सेट हो जाएगा उसको बनाने में। तो देखिए मैंने तो बड़ी बहुत बार बना चुकी हूँ तो इसे जल्दी से बना दिया है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ऐसे ही मोड़ के ऊपर मोड़ आता रहेगा और बहुत ही अच्छा लगता है ये। तो फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा तो मुझे इनबॉक्स में कमेंट्स कीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए।